नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। देखिए, आप छोले देखते हैं ना तो हमें ऐसा ही लगता है कि बढ़िया से मसालेदार छोले बनाएंगे, साथ साथ भटूरे बनाएंगे। पर आज इस वीडियो में मैं आपको इतनी बढ़िया सी एक छोले की सब्ज़ी बताने जा रही हूँ। अब आप सोचेंगे कि छोले तो किसी भी तरह से बनाए वो मसालेदार बहुत ही अच्छे बनते हैं, पर आज बिना टमाटर बिना लहसुन प्याज के आपने कभी छोले नहीं खाए होंगे, पर आज वही बनाएंगे और इसका स्वाद इतना लाजवाब है ना, खाकर ही आपको मज़ा आ जाएगा। उसके लिए नहीं, यहाँ पर मैंने छोले ले लिए थे 200 ग्राम जितने, और इसे मैंने रात भर भिगो के रख दिया था। आप दिन के 6-7 घंटे भी भिगो सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं छोले है ना साइज़ में डबल हो जाएंगे। इसे गैस को ऑन करके प्रेशर कुकर के अंदर पानी के साथ ही डाल दें। पानी लगभग हमने 2 ग्लास इसके अंदर डाला है। साथ ही साथ थोड़ा सा नमक डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुकर का ढक्कन देते हुए इसे हम तकरीबन 3 से 4 विसल यानी कि 3 से 4 सीटी आने तक पका लेंगे। जैसे ही पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद ही ढक्कन को खोलें। चलिए छोले चेक कर लेते हैं, अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें से ना बिल्कुल आधा कप जितने छोले मैंने मिक्सर जार के अंदर डाल दिए हैं। 4 हरी मिर्ची डाल देंगे और एक चौथाई कप पानी और इसे ढककर हम पीस लेंगे। पीसने के बाद देखेंगे एक थिक पेस्ट की तरह हो जाएगा। अब हम फिर से गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे, सिर्फ 1 चम्मच तेल डालेंगे। तेल की जगह पर आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच जीरा, थोड़ी सी कसूरी मेथी मसल कर डालें, अच्छा फ्लेवर आता है। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। सभी मसालों को तेल के अंदर आपको अच्छे से भून लेना है। धीमी आंच पर ही भूनना है, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। उसके बाद ये पके हुए छोले डाल दें। छोले डालने के बाद अच्छे से आपको इसे मिक्स करना है, तकरीबन 1 से 2 मिनट तक भूनना है मसालों के अंदर। फिर भी मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, नमक और मसाले। मैंने नमक देखिए छोले को पकाते वक्त भी डाला था, फिर से मैंने डाल दिया है, इसलिए आप अपने स्वाद के अनुसार ही नमक और मसाले डालें। अब जो हमने वो छोले पीस के रखे थे ना हरी मिर्ची के साथ, बस वो पीसे हुए छोले डाल देना है। इससे क्या एक बढ़िया सी ग्रेवी का टेक्सचर आ जाता है। तो ये ट्रिक ज़रूर फॉलो कीजिएगा। अब देखिए वो थिक जो पेस्ट थी वो हमने डाल दी है, इसी के साथ ना 2 कप पानी डाल दिया है। अब इसे हमें खुला ही पकाना है तकरीबन 4 से 5 मिनट के लिए। बीच बीच में मिक्स भी करते जाएंगे। थोड़ा सा मैंने इसके अंदर डाल दिया आमचूर का पाउडर, काफ़ी बढ़िया स्वाद आता है इससे, और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। इसे हम और अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे। फिर थोड़े से धनिया के पत्ते डाल देंगे और इसे और हम पकाएंगे। आपने देखा है बिना टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक के ये बढ़िया से आप छोले बना सकते हैं। आपने कभी सोचे नहीं होंगे, पर ये इतने लाजवाब लगते हैं ना, चाहे आप इसे पूरी, भटूरे, रोटी, राइस सभी के साथ ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन लगेगा, खाने में भी टेस्टी है। घर में कुछ भी नहीं पड़ा हो, प्याज टमाटर भी नहीं हो, तब भी आप बना सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खाए बनाए एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.